नमस्ते जी कैसे हैं आप सावन सोमवार की आपको धेर सारी शुब कामना है ऐसे लग रहा है कि सावन का महीना यू आया और यू गया देखते ही देखते आज सावन का अंतम सोमवार आ गया है इस साल सावन का महीना बहुत ही खास रहा है सावन के पहले सोमवार को चंद्रयान दो लॉंच हुआ था तो दूसरे सोमवार को ट्रिबल तलाक बिल पास हुआ था और पिछले सोमवार को आर्टिकल 370 महादेव की लीला है दोस्तों वैसे तो सोमवार का दिन शिवजी को समर्पित है वैसे ही सावन का महीना भी शिवजी को समर्पित है ऐसे में सावन सुमवार का महत्व शब्तों में बया नहीं किया जा सकता ये तो सिर्फ महादेव के भक्त ही महसूस कर सकते हैं महादेव अपने भक्तों के लिए कुछ भी कर सकते हैं तो अगर आपने आज तक सावन सुमवार की वृत कथा नहीं सुनी है, तो कम से कम आज यह पूरी कथा सुने, क्यूंकि जो सच्चे दिल से यह कथा कहता है, पढ़ता है यह सुनता है, महादेव उस भक्त की सारी बनुकामनाय जल्द पूर्ण करते हैं, तो आप से गुजारश है कथा पूरी सुने, क्यूंकि व्रत के बीच ही उसे तोड़ा नहीं जाता, और कथा के बीच से ही उठा नहीं जाता, कथा इस प्रकार है, अमरपूर नगर में एक धनी व्यापारी रहता था, दूर दूर तक उसका व्यापार फैला हुआ था, नगर में उस व्यापारी का सभी लोग मान सम्मान करते थे, इतना सब कुछ होने पर भी वह व्यापारी अंतरमन से बहुत दुखी था क्योंकि उस व्यापारी का कोई पुत्र नहीं था दिन रात उसे एक ही चिंता सताती रहती थी उसकी मृत्यों के बाद उसके इतने बड़े व्यापार और धन संपत्ती को कौन संभालेगा पुत्र पानी की इच्छा से वह व्यापारी प्रती सोमवार भगवान शिव की व्रत पूजा किया करता था सायंकाल को व्यापारी शिव मंदिर में जाकर भगवान शिव के सामने घी का दीपक जलाया करता था उस व्यापारी की भक्ति देखकर एक दिन मा पार्वती जी ने भगवान शिव जी से कहा हे प्रान्नात यह व्यापारी आका सच्चा भक्त है कितने दिनों से यह सोमवार का अफरत और पूजा नियमित तौर पर कर रहा है भगवान आप इस व्यापारी की मनोकामना अवश्य पूर्ण करे भगवान शुवजी ने मुस्कुराते हुए कहा हे पार्वती इस संसार में सब को उसके कर्म के अनुसार ही फल की प्राप्ती होती है प्रानिर जैसा कर्म करते हैं उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है इसके बावजूत पार्वती जी नहीं मानी उन्होंने आगरह करते हुए कहा नहीं प्राननाथ आपको इस व्यापारी की इच्छा पूरी करनी ही पड़ेगी यह आपका अनन्य भक्त है प्रती सोमवार आपका विधिवत फ्रत्क रखता है और पूजार्चना के बाद आपको भोग लगा कर ही एक समय भोजन ग्रहन करता है आपको इसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान देना ही होगा पार्वती जी का इतना आग्रह देखकर भगवान शुर्फ जी ने कहा तुम्हारे आग्रह पर मैं इस व्यापारी को पुत्र प्राप्ति का वर्दान देता हूँ लेकिन इसका पुत्र सोला वर्ष से अधिक जीवत नहीं रहेगा उसी राद भगवान शुर्फ ने स्वप्न में उस व्यापारी को दर्शन देकर उसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान दिया और उसके पुत्र के सोला वर्ष तक जीवत रहने की बात भी बताए भगवान के वर्दान से व्यापारी को खुशी तो हुई लेकिन पुत्र की अलपायू की चिंता ने उस खुशी को नश्ट कर दिया व्यापारी पहले की तरह सोमवार का विधिवत व्रत करता रहा कुछ महीने पस्चात उसके घर अती सुन्दर पुत्र उत्पन हुआ पुत्र जन्म से व्यापारी के घर में खुशियां भर गई बहुत धूमधाम से पुत्र जन्म का सवारोह मनाया गया व्यापारी को पुत्र जन्म की अधिक खुशी नहीं हुई क्योंकि उसे पुत्र की अलपायू के रहस्य का पता था यह रहस्य घर में किसी को नहीं मालूँ था विद्वान ब्राह्मनों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा जब अमर बाहरा वर्ष का हुआ तो शिक्षा के लिए उसे वार नसी भेजने का निस्चै हुआ व्यापारी ने अमर के मामा दीपचंद को बुलाया और कहा कि अमर को शिक्षा प्राप्त करने के लिए वारान सी छोड़ा अमर अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्त करने के लिए चल दिया रास्ते में जहां भी अमर और दीपचंद रात्री व्रिश्राम के लिए ठहरते वही यग्य करते और ब्रामनों को भोजन कराते थे लंबी यात्रा के बाद अमर और दीपचंद एक नगर में पहुँचे उस नगर के राजा की कन्या के विवा की खुशी में पुरे नगर को सजाया गया था निश्चित समय पर बारात आ गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आंख से काने होने के कारण बहुत चिंतित था उसे इस बात का भैता की कहीं राजा को इस बात का पता चलने पर कहीं वह विवा से इनकार ना करते इस से उसकी बदनामी होती वर के पिता ने अमर को देखा तो उसके मस्तिष्क में एक विचार आया उसने सोचा क्यों ना इस लड़के को दूलहा बना कर राजकुमार से विवाह कर दू विवाह के बाद उसको धन दे कर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर में ले जाओंगा अमर को दुरहे के वस्त्र पहना कर राजकुमारी चंद्रिका से विवाहत करा दिया गया राजा ने बहुत सा धन देकर राजकुमारी को विदा किया अमर जब लोट रहा था तो सच नहीं छिपा सका और इसने राजकुमारी की ओढ़नी पर लिख दिया राजकुमारी चंद्र का तुम्हारा विवा तो मेरे साथ हुआ था मैं तो वारानसी में शिक्षा प्राप्त करने जा रहा हूँ अब तुम्हें जिस नव्युवक की पत्नी बनना पड़ेगा वह काना है जब राजकुमारी ने अपने ओढ़नी पर लिखा हुआ पढ़ा तो उसने काने लड़के के साथ जानी से इंकार कर दिया राजा ने सब बाते जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया उधर अमर अपने मामा दीप चंद्र के साथ वारानसी पहुँच कया अमर ने गुरुकुल में पढ़ना शुरू कर दिया जब अमर की आयू सोला वर्ष पूरी हुई तो उसने एक यग्य किया यग्य की समापती पर ब्राह्मनों को भोजन कराया और खूब अन्वस्त्रदान की रात को अमर अपने शेहन कक्ष में सो गया शिव के वर्दान के अनुसार शेहनावस्ता में ही अमर के प्रान पखेरू उड़ गए सुर्योदय पर मामा अमर को मृत देखकर रोने पीटने लगा आसपास के लोग भी एकत्र होकर दुख प्रकट करने लगे मामा के रोने विलाब करने के स्वर समीब के गुजरते हुए भगवान शिव जी और माता पार्वती जी ने भी सिने पार्वती जी ने भगवान शिव जी से कहा प्रान नाथ मुझसे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे आप इस फ्यक्ति के कष्ट अवश्य दूर करें भगवान शिव जी ने पार्वती जी के साथ अद्रश रूप में समीब जाकर अमर को देखा तो पार्वती जी से बोले पार्वती यह तो उसी व्यापारी का पुत्र है मैंने इसे 16 वर्ष की आयू का वर्दान दिया था इसकी आयू तो पूरी हो गई पार्वती जी ने फिर भगवान शिव से निवीदन किया हे प्राननाथ आप इस लड़के को जीवत करें नहीं तो इसके माता पिता पुत्र की मृत्यों के कारण रो रो कर अपने प्रानों का त्याग कर देंगे इस लड़के का पिता तो आपका परमभक्त है वर्षो से सोमबार का व्रत करते हुए आपको भोग लगा रहा है पार्वती जी के आगरभ करने पर भगवान शिव जी ने उस लड़के को जीवत होने का वर्दान दिया और कुछ ही पल में वर जीवत होकर उठ बैठा शिक्षा समाप्त करके अमर मामा के साथ अपने नगर की और चल दिया दोनों चलते हुए उस नगर में पहुँचे जहां अमर का विवा हुआ था उस नगर में भी अमर ने यग्य का आयोजन किया समीप से गुजरते हुए नगर के राजा ने यग्य का आयोजन देखा राजा ने अमर को तुरंद पहचान लिया यग्य समाप्त होने पर राजा अमर और उसके मामा को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर बहुत साधन, वस्त्र देकर राजगुमारी के साथ विदा किया रास्ते में सुरक्षा के लिए राजा ने बहुत से सेनिकों को भी साथ बेजा दीपचन ने नगर में पहुँचते ही एक दूद को घर भीज कर अपने आगमन की सूचना भीजी अपने बेटे अमर के जीवत वापस लोटने की सूचना से व्यापारी बहुत प्रसन हुआ व्यापारी ने अपने पत्नी के साथ स्वयम को एक कमरे में बंद कर रखा था भू के प्यासे रहकर व्यापारी और उसकी पत्नी बेटे की प्रतीक्षा कर रहे थे उन्होंने प्रतीग्या कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटे की मृत्यू का समाचार मिला तो दोनों अपने प्रान त्याग देंगे व्यापारी अपनी पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुँचा अपने बेटे के विवा का समाचार सुनकर पुत्र वधू राजकुमारी चंद्रिका को देखकर उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा उसी रात बगवान शिर्व ने व्यापारी के स्वप्न में आकर कहां हेशरेश थी मैंने तेरे सुमवार के वरत करनी और वरत कथा सुनने से प्रसन होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रदान की है व्यापारी बहुत प्रसन हुआ सोमवार का वृत करने से व्यापारी के घर में खुश्या लोटाई शास्त्रों में लिखा है कि जो स्त्री पुरश सोमवार का विधिवत वृत करते हैं और वृत कथा सुनते हैं उनकी सभी इच्छाएं पूरी होती हैं जै भोलेनात की हर हर महादेव